देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 10 में ये कह रहे हैं कि तुम्हारे पास एक पेंटागन गिवन है, ठीक है। ये साइड 15 मीटर्स है, ये भी 15, ये भी 15, टोटल तुम्हारे पास 30 है। जब तो टोटल 30 और ये 15 है तो ऑब्वियसली ये भी तुम्हारे पास इस ट्रायंगल की हाइट कितनी आ जाएगी, 15 आ जाएगी, ठीक है। ये कह रहे हैं कि दो लड़कियां हैं, ज्योति और कविता, दोनों ने क्या करा, इसका एरिया निकालने के लिए एक ने तो बीच में से इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, ठीक। एक लड़की ने, कविता ने क्या करा, ऊपर का ट्रायंगल ले लिया और नीचे का रेक्टेंगल ले लिया। तो दोनों एरिया फाइंड आउट करेंगे, बताओ सेम आएगा या डिफरेंट आएगा। चलो कैलकुलेट करते हैं, पहले हम ज्योति का देखते हैं, ठीक है। तो हम ज़रा ज्योति का फिगर दें, ज्योति's डायग्राम, ठीक है। चलो डायग्राम की स्पेलिंग में ये आएगा, सही कर लेना, ठीक। चलो क्या करा है ज्योति ने, एक ये ट्रिपेजियम बन गया, एक ये ट्रिपेजियम बन गया है कि नहीं। तो हम एक ट्रिपेजियम का एरिया फाइंड आउट कर लेते हैं पहले। तो एरिया ऑफ ट्रिपेजियम कौन सा, ABCDA है ना, ABCD। ये जो ट्रिपेजियम है इधर वाला, इसका एरिया कैसे निकलेगा, half into sum of parallel sides है ना, sum of parallel sides into height, height ये डिस्टेंस है CD, ठीक है। तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स कितना हो जाएगा, एक साइड है BC, दूसरी साइड कितनी है AD है पैरेलल साइड, हाइट कितनी है यहाँ पर CD है, ठीक। ये हो जाएगा हाफ इंटू ये डिस्टेंस कितना है 15 है, BC 15 है, AD total 30 है, ठीक है। CD कितना है भाई, टोटल 15 है, मैंने बीच में से आधा करा तो 7.5 इधर 7.5 इधर, तो ये 7.5 हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा 45/2 इंटू 7.5, ठीक है। तो this will come out to be 337.5 metre square, ठीक है बच्चों। सॉरी अभी नहीं आएगा, रुको, इसको भी इतना ही छोड़ो, ठीक है। ये तो एरिया ऑफ ट्रिपेजियम आ गया, ठीक है, एक का ABCD का। अगर तुम्हें दूसरे का निकालना है अभी से मत करो, तो हमको पता है area of trapezium ADEF वो भी सेम होगा, इतना ही तो होगा, है कि नहीं, 45 इंटू 7.5 अपॉन 2 इतना ही होगा, ठीक है। ठीक है, तो बच्चों ये आएगा तुम्हारे पास 168.75, ठीक है। उसी तरीके से ये भी आ जाएगा 168.75, ठीक है। तो टोटल इसका एरिया कितना हो जाएगा, दोनों को ऐड कर दो ज़रा सा, ठीक है। तुम क्या करोगे, ABCD ABCD plus DEFA दोनों को ऐड कर दो ज़रा, ठीक। तो ये टोटल एरिया आ जाएगा 168.75 plus 168.75, 0, 14.5, 8 2 16, 17, 12, 13 और ये 3, 337.50। यूनिट क्या लगेगा? मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये एक लड़की है ज्योति के, उसका हमने डायग्राम का एरिया निकाल लिया। अब हमें कविता के डायग्राम का एरिया निकालना है, ठीक है। अब देखो कविता का डायग्राम ये वाला चेक करते हैं हम लोग। इसका एरिया कैसे निकाल सकते हैं? एक तो हम लोग ऊपर जो ट्रायंगल है, एरिया ऑफ ट्रायंगल AED, उसका एरिया निकाल लें। दूसरा हम क्या निकाल लें? एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। क्या है रेक्टेंगल? ABCD, इसका निकाल लें तो हमारे पास पूरे ट्रेपेजियम का एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है? Half into base into height, ठीक है। हाफ इंटू बेस कितना है? AD है तुम्हारे पास। हाइट कितना है? हाइट यहाँ पे देखो टोटल 30 था, नीचे वाला 15, तो ऊपर की हाइट भी 15 हो गई है कि नहीं? तो ऊपर की हाइट भी 15 हो गई। ये हो जाएगा हाफ इंटू AD, AD भी 15 है, ठीक है। 15 इंटू 15 क्या हो जाएगा? 225/2, ठीक है। अब तुम देखो area of rectangle ABCD, इसको थोड़ा नीचे कर लेते तो उसको डिवाइड करो ज़रा सा, 2 1 ज़ा 2, 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4.5 मीटर स्क्वायर, ठीक। अब हम निकालते हैं area of rectangle ABCD, क्या हो जाएगा बताओ? एरिया का फॉर्मूला रेक्टेंगल के L into B। देखो कितने सारे एरिया हमने करे अभी। ट्रेपेजियम का फॉर्मूला याद होना चाहिए, ट्रायंगल का याद होना चाहिए, रेक्टेंगल का याद होना चाहिए, ठीक है। लेंथ कितनी है भाई यहाँ पर तुम्हारे पास, कितना हो जाएगा? BC into AB, BC है 15, AB कितनी है 15, तो ये हो जाएगा 225 मीटर स्क्वायर, ठीक है। ज़रा दोनों के एरिया अगर मुझे टोटल चाहिए तो I have to add these two areas, है ना। ऐड कर लो ज़रा सा, टोटल एरिया हो जाएगा 112.5 प्लस 225 कितना हो जाएगा? 0.5, 5 6 7 3 3 मीटर स्क्वायर। देखो एरिया हमारा सेम आ रहा है, है कि नहीं? तुम्हारी मर्जी, अब चाहे तो अगर इसका आता है तो ऐसे करते, चाहे वैसे करते, ठीक है, क्लियर है। ये कह रहे हैं कोई और तरीका है, तो हाँ भाई बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं? मैं अगर चाहूँ तो इसको एक ये वाला ट्रायंगल बना लूँ, एक ये वाला ट्रायंगल बना लूँ, है कि नहीं? एक ये वाला रेक्टेंगल, एक ये वाला रेक्टेंगल। तो हर बच्चे की अलग अप्रोच हो सकती है, ठीक है। तुम जैसे चाहो वैसे करो। ज्योति और कविता ने तो भाई ऐसे करा है, ठीक। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 11 पर।